एक fever का question है in the context of क्या है तो friends मैं आपसे कहुंग아 in the context of का également हम तब करते हैं जब हमें कहना हो के संबन्द में, यह के पिसै पें चर्ण आऑए कुछ examples देखते हैं ताकि आप इस बात को असानी से समा सकें किसानों के संबन्द में एक scheme जारी किया गया तो इस sentence के लिए आप कहेंगे और scheme was issued in the context of the farmers यानि किसानों के बिषय में या किसानों के संबंध में या किसानों के तनाजिर में एक scheme जारी किया गया माननेजे अगर आपको कहना हो pollution के संबंध में सभी ने चुपी साधी या pollution के बिषय पर सब चुप रहे तो इस sentence के लिए आप कहेंगे everyone remain silent in the context of pollution यानि pollution के संबंध में या pollution के बिषय में सब चुप रहे यानि सभी ने चुपी साधी अगर आपको कहना हो exam के संबंध में एक update है तो इस sentence के लिए आप कहेंगे there is an update in the context of exams यानि exam के संबंध में एक update है तो friends उमीद करता हूँ का आपको ये बात समझ में आया कि in the context of क्या है